अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel cook with Shaheen Sultana. तो गाइस आज की रेसिपी हमारी मूली का पराठा, जो इत खाने में भी टेस्टी है, देखने में भी बहुत है और बनाने में तो बहुत आसान है। इंशाल्लाह आप सबको ये बेहद पसंद आएँगी और आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए एट होम। तो आप खाइए, खुश रहिए। देखिए इसकी इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। एकदम इतने short है ये, short and best in my style. So many peoples like it मूली का पराठा। तो आप भी ज़रूर इसे ट्राई कीजिए आप आपके घर पे और खाइए। और मेरे इंग्रेडिएंट्स से आप बनाइए, मेरे मेथड से, और ज़रूर आपको पसंद आएँगे। बेहद आप भी इसके चहते बन जाएँगे। तो सबसे पहले हम मूली लेते हैं, इसे हम पूरा साफ़ कर लेंगे। एक पीलर लेकर इसके पील्स पूरा ऊपर का निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से हमें साफ़ कर लेना है। और अगला हिस्सा और अगला और पीछा पिछला हिस्सा जो कट करके हम इसे देखिए तीन पीसेस में मैंने एक मूली में तीन तीन पीसेस करके इस तरह से इसे मैं कद्दूकस कर रही हूँ। तो आप चाहे तो बारीक कीजिए, चाहे तो आप मोटा कद्दूकस कीजिए। मैं तो इस तरह से कर रही हूँ क्योंकि मैं ये डालने में एक्सपर्ट हूँ। तो आप लोग को चाहे तो आप बारीक भी बना सकते हैं। तो इस तरह से कद्दूकस देखिए मैंने पूरा कद्दूकस कर लिया है और मैं एक किलो मूली लेकर कर रही हूँ ये। तो इसे हम अच्छे से नमक मिलाएंगे, थोड़ा ज़्यादा नमक मिलाइए ताकि इसका पानी पूरा आपको बाहर निकल जाए। अच्छे से मिक्स कीजिए। अब नमक डालकर आप इसे अच्छे से मिक्स कीजिए इस तरह से, और इसे छोड़ देना है हमें आधा घंटे तक। थर्टी मिनट्स इसे हम रेस्ट कर देंगे ताकि इसका पानी जो है पूरा वो निकल जाए। जो स्ट्रॉन्ग रहता है इसका वाटर वो मैंने अच्छे से देखिए अब मैंने इसे पानी से धोकर सुखा ली हूँ, अच्छे से ड्रेन कर ली हूँ। तो अब ये है हमारा एक कप मैदा और दो कप गेहूं का आटा है। तो देखिए दो कप आटा, एक कप मैदे में दो कप आटा। अब इसमें हम अच्छा सा वेल कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। आप नमक कम ही डालिए, अगर नहीं भी डालेंगे तो चलेगा, क्योंकि हम जो मसाला है, जो फीलिंग है इसकी, जो भरते हैं इसमें स्टफिंग करते हैं, वो उसके अंदर तो पूरे मसाले रहते हैं। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो नमक डालिए या नहीं तो आप ऐसे ही आटे को गूंद लें। तो ये थोड़ा सा ऑयल डाली हूँ मैं। हमारे पराठे सॉफ्ट होते हैं, फूलते नहीं हैं लेकिन सॉफ्ट होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, टेस्टी खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। इस तरह से आप बनाइए।
हम मैदे को और आटे को जो भी हम इसमें इंग्रेडिएंट्स डाले हैं, इसे सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथ की मदद से। हम अपने हाथ की सहायता से अच्छे से इसे मिक्स कर लेना। देखिए इस तरह से इसमें मुट्ठी बनना है तो आपके पराठे एकदम से क्रिस्पी एंड सॉफ्ट बनते हैं। मेन सॉफ्ट जो हम स्टफिंग करते हैं उससे ज़्यादा तो हमें आटे का ध्यान रखना है। आटा बहुत अच्छा रहा तो पराठा बहुत अच्छा बनता है। चलिए हम फिर से इसे मिक्स करने के बाद वेल बनाया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके हम इसे अच्छे से गूंद लेंगे। इतना अच्छा गूंद दिया आप, ना सख्त होना है ना तो एकदम से नरम होना है, मीडियम होना है। इसका डो एकदम मीडियम होना है, ना लचीला होना है ना तो टाइट होना है, एकदम से मीडियम। बहुत आसान है गाइस, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बेहद पसंद आएंगी ये रेसिपी। देखिए इस इतने आटे में मैंने आठ लोइयाँ बनाई हूँ। आप चाहे तो आप कम बड़े या छोटे आप के हिसाब से लोइयाँ बनाइए। जितना आप लोइयाँ ले रही हैं और आप स्टफिंग भी उतनी ही लीजिए, तो जब ही आपको पराठे का मज़ा मालूम होगा, जब जब ही आपको दिखेगा कि ये कोई स्टफिंग करके हम खा रहे हैं पराठे में। देखिए अच्छे से हो गया। अभी हम इसे दस से पंद्रह मिनट रख देंगे इसे। देखिए और सॉफ्ट हो जाता है ये। थोड़ा सा ऑयल कर ली हूँ मैं और इसे हम ढककर रख देंगे। अब इसका हम जब तक स्टफिंग जो फीलिंग है उसमें पूरे इंग्रेडिएंट्स डाल लेते हैं। देखिए पानी अच्छे से निचोड़ना है आपको। मैंने नमक के पानी में छोड़कर उसके बाद में मैंने इसे पानी से अच्छे से वॉश करके अभी मैं इस तरह से पानी पूरा निचोड़ कर देखिए एक छन्नी में डालना है धो के। उसके बाद में जो भी एक्स्ट्रा इसमें वाटर है वो पूरा हम इस, इस तरह से निचोड़ लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने निचोड़ लिया है। अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई यानी चॉप करी हुई ग्रीन चिल्ली। ये है हरा धनिया, एक बंच ली हूँ मैं छोटा सा, और ये है चाट पाउडर, ये है लहसुन पिसा हुआ कुटा हुआ लहसुन है, और ये है हमारी चॉप करी हुई छोटी सी ऑनियन, और ये है मिर्च।
और यह मैंने थोड़ा सा मीट मसाला ली हूँ, आप भी ले सकते हैं। देखिए मीट मसाला, इससे आपका टेस्ट बहुत ज़्यादा पराठों में जायकेदार बन जाता है। इसकी जो स्टफिंग होती है उसमें एकदम से उभर के आता है। ये मसाला डालने से इसका टेस्ट बहुत उभर के आता है। आप ज़रूर इस तरह से बनाइए। और ये है अजवाइन, जो हम हाथ हथेली में इस तरह से थोड़ा सा मसल कर इसमें डालेंगे, क्रश कर कर। देखिए ये ज़रूरी है अजवाइन डालना, क्योंकि मूली से गैस बनती है बहुत सारों को, उन लोगों की शिकायत ख़त्म हो जाती है। और थोड़ा सा मैंने इसमें मैदा डाली हूँ, इससे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता, आपको बैंडिंग के लिए मैं डाल रही हूँ। देखिए इस तरह से, क्योंकि मूली सख्त होती हैं और आलू सॉफ्ट होते हैं, तो इसीलिए मैं इसमें से इसमें थोड़ा सा मैदा वन टी टेबल स्पून ऐड की हूँ। तो इस तरह से आप अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए सारे मसालों को। तो देखिए अब ये है, मैं थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर दो डाल रही हूँ। आप कम ज़्यादा आपके हिसाब से लीजिए, मैं थोड़ा सा कम कम एक टचिंग के लिए डाल रही हूँ बस। और थोड़ा सा इसमें मैदा कम लगा मुझे, थोड़ा सा डस्टिंग करी हूँ मैं, थोड़ा सा बस एक टीस्पून। तो चलिए हमारी स्टफिंग देखिए इतनी अच्छी सी ये तैयार हो गई है। ये फिलिंग पूरी हमारी अच्छी सी तैयार हो गई है। अब इसे स्टफ़ करते हैं एक एक लोइयों में। आप जितनी लोइयाँ ले रही हैं उतना ही आपको स्टफिंग करना है। थोड़ा सा नमक थोड़ा सा कम लगा मुझे, इसमें ऐड कर रही हूँ। देखिए थोड़ा भी पानी आपको दिखाई नहीं दे रहा, नहीं तो मूली पानी छोड़ती हैं, सख्त होती हैं, वाटरी होती हैं वो, तो पानी वो लीक करती हैं। इसके लिए हम बैंडिंग के लिए इसमें थोड़ा सा मैदा छिड़क कर हम इस तरह से एक डो की तरह इसकी फीलिंग बना लिए हैं। चलिए हम अब लोइयाँ बनाते हैं। आप आपके हिसाब से लीजिए, छोटा या बड़ा पेड़ा आप कैसा बनाना चाह रहे हैं वो उस तरह से आप हिसाब से बना लीजिए। अब चलिए हम इसे अच्छे से एक हाथों की सहायता से हम अच्छे से पेड़े बना लेंगे इसमें स्टफिंग के लिए। देखिए हथेली से आप हथेली की मदद से लेकर इस तरह से बनाइए, आपकी रोटियाँ जो है बहुत राउंड आती हैं। पेड़े जैसे बनेंगे, रोटी का शेप वैसा ही आएगा। तो चलिए हम इसे कटोरी का शेप देते हैं थोड़ा सा ऑयल लगाकर। आप हाथ को थोड़ा सा ऑयल कर लीजिए और हथेली में अपने दो अंगूठों की सहायता से, फिंगर्स की सहायता से इस तरह से आप कटोरी का शेप दे लीजिए। देखिए इस तरह से आप बना लीजिए। अब हम इसमें स्टफिंग करेंगे। चाहे तो आप एक एक करके बनाइए या चाहे तो आप एक ही बार में सारे बना लीजिए।
इस तरह से बनाने में आपको स्टफिंग करने में बहुत आसानी होती है। आप देखिए इस तरह से बनाइए, बेलना, फिर दो दो बार फिर आप इसमें स्टफिंग करना, फीलिंग भरना, ये बहुत झंझट का काम होता है। इस तरह से आपको बहुत आसानी होती है। आप एक से चार बार आप सीख लीजिए, इंशाल्लाह आपको बेहद पसंद आएँगे और ज़रूरी है आपको, चाहे आप शक्कर का हो या कौन सी भी फीलिंग भर के इसमें आप बना सकती हैं पराठे, कौन से भी पराठे बना सकती हैं आप, आलू का हो, ये हो, गोभी का हो, आप कौन सा भी, बस इस तरह से आपको करना है, ये सीख लीजिए आप। खीमे का पराठा बन सकता है इसमें, आप कौन सा भी पराठा फीलिंग बना सकती हैं आप, बहुत सारे पराठे हैं, आप कौन से भी पराठे बना सकती हैं। देखिए, चाहे आप मीठे से बनाइए या चाहे तो इससे पूरन पोली भी जो बनती हैं, वो उसकी भी स्टफिंग आप इस तरह से कटोरी का शेप देकर बनाइए, इसमें फिलिंग भर लीजिए, वो मीठे पराठे हो जाते हैं। ये तो हमारे पंजाब के बहुत फ़ेमस है मूली के पराठे, आलू के पराठे, गोभी के पराठे। और हमारे पाकिस्तान में जो है खीमे के पराठे बहुत खाए जाते हैं मूली के साथ। तो आप वो भी ट्राई कर सकते हैं आप। अच्छे से खीमा बना लीजिए, इसकी फीलिंग इसमें भर लीजिए, इस तरह से स्टफिंग कर लीजिए और आप खीमे का पराठा बन जाएगा। और शक्कर का भी आप, अगर बच्चे आपके बहुत पसंद करते हैं तो आप शक्कर का पराठा भी बनाते हैं मीठा तो उसमें भी आप इस तरह से कर सकते हैं स्टफिंग। तो हम देखिए एक एक करके हमने सारी स्टफिंग इसमें कर रहे हैं। अच्छे से आप देख लीजिए और बनाइए और खाइए, अपने घर में खुशियाँ बांटिए और बहुत प्यार पाएँगे आप। इंशाल्लाह ये ऐसी चीज़ें आप आपके बच्चों को और मियाँ को बनाकर खिलाएँगे तो बेहद आप उन लोगों की पसंदीदा बन जाएँगे। आप अपने परिवार का दिल जीतना है तो खाना अच्छा बनाना है। घर में जब खाना अच्छा बनता है तो हर एक का दिल आप खुद ब खुद जीत लेंगी। आप खुद ब खुद सबके दिलों में उतर जाते हैं। खाने का रिश्ता है, दिल का रिश्ता हो, खाने का रिश्ता है, दिल दिल से खाने का कनेक्शन होता है। तो देखिए इस तरह से आपको पूरा एक एक करके मूछ लेना है। देखिए, और गाइस जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें और मेरे बेल आइकन करना प्रेस करना मत भूलिए। और जिसे भी ये रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ वो मुझे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, थम्स अप कीजिए, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को शेयर कीजिए। तो देखिए गाइस, अब इसे हम हल्के से बीच में से बेलेंगे, कभी भी साइड से मत बेलिए, बीच में से बेलिए। और अगर ये फटने का डर भी होता है तो आप डस्टिंग करके इसे कवर कर लीजिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
क्योंकि एकदम सॉफ्ट है ये तो पूरी अच्छे से पक जाएँगे और खुलेंगे भी नहीं। आप देखिए, आपको डर लग रहा होगा, दबाकर अगर बेल दिया तो फटेगा फटेगा तो फिर पराठा नहीं बनेगा। नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। देखिए, इस तरह से डस्टिंग करना है आपको। और देखिए, इतने अच्छे पराठे बनकर तैयार होते हैं। आप पैन का इस्तेमाल कीजिए जब भी है बिगिनर्स, जब भी आप बना रहे हैं, कौन से भी पराठे हो या डोसा हो तो आप पैन का इस्तेमाल कीजिए। तो देखिए हम इसे एक तरफ़ हो सेके गया है तो दूसरी तरफ़ हम पलटते हैं। देखिए ज़री भी स्टफिंग बाहर नहीं आई डस्टिंग करने से। तो इस तरह से आपको धीरे धीरे स्लोली स्लोली इसे बेलना है, रोलिंग करना है स्लोली स्लोली एकदम से। जल्दबाजी मत कीजिए, इत, इतनी देर की मेहनत आपकी वेस्ट हो सकती है। बेलने में जल्दबाजी मत कीजिए क्योंकि ये स्टफिंग का पराठा है तो आपको थोड़ा पेशेंस रख के बनाना है। अब इसे हम ऑयल करेंगे वन साइड। अब चलिए हम इसे अच्छे से सेक लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी लाल पीछे से भी बनकर रेडी हो गया ये पराठा और आगे से भी हम सेक रहे हैं। चलिए दो तरफ से आप बटर तो इसमें नहीं लगाना है, ऑयल ही जाता है इसमें। अगर आप बटर लगाएंगे तो आपका पेट ख़राब हो सकता है। तो देखिए इस तरह से इतने टेस्टी होते हैं। मेरे घर में खुशबू महक रही थी पराठों की, मूली के पराठों की। जो मेरे बच्चियाँ नहीं खाते थे दो, वो बच्चियों को भी ये बहुत पसंद आ गया। तो देखिए हमारे पराठे कितने खूबसूरत बनकर रेडी हो गए हैं। तो देखिए इस तरह से आप एक एक करके आप सेक लीजिए। अब ये नाश्ते के लिए तैयार है। आप बनाना स्टार्ट करेंगे तो खाने वाले आपके पीछे लाइन लगा लेंगे। इतनी अच्छी खुशबू होती है, इतनी टेस्टी होती है ये मूली का पराठा, इतना टेस्टी होता है। आप ज़रूर और ज़रूर ट्राई कीजिए आपके घर पे। तो गाइस मेरे चैनल आप, मेरे रेसिपीज़ आपको कैसे लग रहे हैं, आप गुड कमेंट्स कीजिए, बताइए मुझे आपके बारे में और आपको कौन सी डिश चाहिए आप मुझे शेयर कर सकते हैं, बोल सकते हैं, मैं आपके लिए रेडी हूँ एनी टाइम। तो देखिए गाइस इस तरह से आपको एक एक करके इसे सेकना है। देखिए एक तरफ थोड़ा सा हल्का सेकने जाने के बाद फिर आपको पलटाना है और दूसरी तरफ अच्छा सा सेके जाने के बाद फिर हम इसे ऊपर से ऑयल लगाएंगे और इसे फिर पलट लेंगे। देखिए तो देखिए इतने अच्छे पराठे बनकर रेडी हो रहे हैं, एकदम सॉफ्ट होते हैं, मुंह में डालते ही आपको घुल जाएंगे। और इसके साथ आपको कोई चटनी की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि सारे इंग्रेडिएंट्स में हम अच्छे से डाल दिए हैं। लहसुन, कुटा हुआ लहसुन है, हरी मिर्च है, हरा धनिया, जो भी मैंने इंग्रेडिएंट्स इसमें डाली हूँ वो बेहद लजीज होते हैं। तो आपको इसमें चटनी की ज़रूरत नहीं पड़ी। अगर आपके बच्चे केचप के साथ खाना चाह रहे हैं तो आप सर्व कीजिए।
देखिए, हम दोनों तरफ़ से थोड़ा थोड़ा ऑयल करेंगे। देखिए, कितने अच्छे लजीज पराठे बनकर तैयार हो रहे हैं ब्राउनी ब्राउनी। आपके भी मुँह में पानी आ रहा है गाइस I know it. तो चलिए, और देर किस बात की है, बनाते हैं। अब बनाइए, खाइए और मुझे गुड कमेंट्स कीजिए। साइडों में दबाना है आपको, बीच में नहीं, साइडों में दबाना है। थोड़े कोर इसके मोटे होते हैं तो साइडों में अच्छे से ये स्टफिंग भी इसकी अच्छी से सेके जाती है। तो देखिए एक एक करके हम इस तरह से पूरे सारे पराठे बना चुके हैं। तो गाइस कैसे लगी मेरी रेसिपी ये पराठे? तो आप ज़रूर मुझे कमेंट्स कीजिए। चलती हूँ, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।